हलो एवरीवन वेलकम तो माई यू पीएस्सी देखें जो आर्पीएस्सी ने फर्स्ट ग्रेड इस्कूल लेक्चरर के लिए जो वेकेंसी निकाली है भी रिसेंट्ली 6000 के अराउंड वेकेंसी हैं टोटल काफी सब्जेक्ट्स हैं इसमें आपने यह नोटिफिकेशन देख लिया होगा उसके ओनलाइन फॉर्म अभी भरे जा रहे हैं अगर आपने अभी तक फॉर्म एपलाई नहीं किया है तो आप एपलाई कर दीजिए पांच मई से ओनलाइन चालू है और यह चार जून तक चलेगा तो लाश्ट डेट पर फॉर्म बरने से अच्छा है कि आप अभी टाइम से अपना फॉर्म फिल कर दीजिए उसके काफी फाइदे भी रहते हैं और फिर एकदम से फॉर्म बरके फ्री होके आप अपनी प्रिपरेशन में लग जाई है एक्जाम की तहारी करने के लिए रेगुलर हम डिसकस करते रहेंगे लेकिन जो सबसे इंपोर्टेंट है वो है आपको जो स्लेवस प्रोवाइड करवाया और पी एससी ने उस स्लेवस को फॉलो कीजिए त्रूआउट एंड जो प्रिवियस येर के पेपर हैं उनको सॉल नौलेज, कॉन्फिडेंस ये बढ़ना चीए तभी आपके प्रिप्रेशन बढ़ेगी तभी आपका सेलेक्शन होगा ये पहला टेस्ट है रेगुलर बेसिस पर आपको टेस्ट करवाते रहेंगे हिंदी और इंगलिस दोनों मीडियम में करवाएंगे आपके कोई भी सजे प्रिप्रेशन बढ़ेगे राजस्तानी के लिए क्यूशन नमर फर्स्ट है राजस्तानी के लिए साहित्य अकादमी अवाड 2021 से किसे सम्मानित किया गया है देखे जो साहित्य अकादमी है ये कहां पे है ये है न्यू डेली में नई दिल्ली में है ये कहां पे है कमानी सबागार सुनाओगा आपने कमानी सबागार कमानी सबागार है वहीं पे है ये साहित्य अकादमी जो 2021 का हुआ था इसमें चीफ गेश्ट कौन थे इसमें जो चीफ गेश्ट थे वो थे बालचंद्र नेमाडे बालचंद्र नेमाडे ये महराष्टर के कभी हैं लेखक हैं क्रिटेक्स हैं ये इसमें चीफ गेश्ट थे साहित्यक आद्मियवार 2021 में ये क्यूशन पूछा जा सकता है कि कौन चीफ गेश थे मुख्याती थी कौन थे ये चीज के लिए रो गई आपके अब दूसरा इसमें टोटल 24 बासाओं को पुरुसकार दिया है जिसमें राजस्तानी के लिए किसको दिया है राजस्तानी के लिए जिस काव्य करती को राजस्तानी जो काव्य करती है मुग्ती मुग्ती के लिए दिया है एक क्यूशन बन सकता है कि जो साहित्यक आद्मियवार 2021 दिया है वो किस करती के लिए दिया है ये काव्य करती है मुग्ती मुक्ति के लिए दिया है और ये किशने लिखाया है किसकी कृति है ये है मिठेश निर्मोही अब ये क्यूशन आपके किलियर हो गया होगा साहित अकाद में आवार 2211 से कोई क्यूशन आता है तो आप उसको 100% अच्छे से सही कर पाएंगे नेक्स्ट क्यूशन देखते हैं एनियन्तरित कलम से बरबादी होती है ये प्रसिद्ध कथन किस महापुरुश ने कहा था देखे कहा जाता है कहा था ये an uncontrolled pen serve but to destroy एक एनियन्तरित कलम से बरबादी होती है ये कहा था पत्रकारिता के संधर्म में कहा था मातमा गांदी ने अभी कई पत्रकारों पे देख रहे होंगे आप पिछले एक दो साल से कई स्टेट्स में केस दर्ज हो रहे हैं कई जगे पत्रकार भी अपनी लिमिट क्रोस कर जाते हैं, कई बार सरकार अपनी आलोचना सेहन नहीं कर पाती है, दोनों ही वज़े होती है, जो इस पे गांदी जी का जो मत था वो था पत्रकारिता का मुख्य उद्देश है सेवा करना, यदि कलम को नियंतरित नहीं किया जा ये महात्मा गांदी जी ने कहा था, सेकेंड वन इसका करेक्ट आंसर होगा, राजस्तान सरकार की नवजीव योजना का उद्देश क्या है, नवजीव योजना ये काफी चर्चा में इसको जरूर द्यान में रखिएगा आप, पहले तो इस नवजीव योजना में क्या है, इसमें टोटल अभी प्रजेंट में 30 काश्ट, 30 जातियां सामिल है टोटल इसमें, पहले इसमें 14, 14 जातियां ही सामिल थी, लेकिन अभी जो 22,23 का बजट गोशना किये है, 2022,23 की, उसमें इन्होंने 16 और जातियों को इसमें सामिल किया गया है, टोटल लगबग 98,000 लोगों इसमें identify किया है, और यह किसके लिए है, जो अवेज सराब निर्मान है, उसमें लिप्त जो व्यक्ति है, उनको लाबाण वित कर, उनको मैनि स्ट्रिम में लाना मुक्यदारा में, जो हत्कर सराब, अवेज सराब ये बनाते हैं, उनके लिए है ये नवजीव योजणा, यह मार्च 2022 में Smart City Mission की रैंकिंग में कौन सा राज्य सीर्स पर है? अब भी मार्च 2022 में ये रैंकिंग हुई है Smart City Mission की इसमें जो टॉप पे है, टॉप पे इसमें है राजस्तान इसमें टॉप पे है Smart City में, इस्टेट में इससे पहले 2020 में भी जुलाइ 2020 में हुई थी जब भी राजस्तान इसमें टॉप पे था Smart City Mission की जो रैंकिंग थी उसमें, इस तरीके के क्यूशन आपके एक्जाम में पूछ लिए जाते हैं, देखें आपका स्लेबस अच्छे से कवर करवाया जाएगा और ना सिर्फ स्लेबस कंप्लेट करवाएंगे बकि उसका रिवीजन भी आपको करवा देंगे, आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, सवतंदरता के बाद जयपूर में आयोजित भारतिय राष्टिय कॉंग्रेस अधिवेशन के अध्यक्स कौन थे, देखें अभी कॉंग्रेस का है, जो लिए एक चिंतन सिविर होने वाला है उद्यपूर में, तो इस तरीके के कुशन आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं एकजाम में, ये जयपूर में हुआ था आजादी के बाद, तो इसके अध्यक्स कौन थे, ये कब हुआ था, ये जयपूर में हुआ था, 1948 में, और इसकी अध् पट्टा भी सीता रमयान है सी इसका correct answer होगा third one पुस्तक target 3 billion ये book है इसका नाम है इसका title था book का target 3 billion इस target 3 billion के writer कौन है आपके चाई ancient medieval ज्यादा तर तो medieval का ही पूचा जाता है art culture से की book की बात कर रहा हूं है तो book के writer कौन है या फिर जो famous हो personality उनकी पूचली जाते है लेकिन book के writer से related question आता है आपके exam में आप previous year के question उठा के देखेंगा आपको मिलेगा target 3 billion है इसके writer है missile man डॉक्टर A.P.J. अबदुल कलाम C. इसका third one से correct answer होगा साहित्ते के क्षेत्र में noble पुरुषकार 2021 किसे परदान किया गया अभी 2022 के तो आये नहीं है 2021 का किसे परदान किया गया साहित्ते की बात हो रही है literature के field में किसे दिया है noble prize देखे noble prize जो literature में मारियारेशा मारियारेशा को दिया है peace के लिए जो शान्ति का noble पुरुषकार 2021 है वो मारियारेशा और एक और थे Dimitri आंद्रेविच Dimitri आंद्रेविच और मारियारेशा इन दोनों को दिया था ये दोनों ही पत्रकार है डेविड डेविड जूलियस है अमरीकी साइंटिस्ट है डेविड जूलियस के साथ अर्देम पटापाउटियन इन दोनों को मिला था मेडिशिन के फिल्ड में मिला था अब्दुल रजाक गुर्णा अब्दुल रजाक गुर्णा को मिला है ये मिला है लिट्रेचर के फिल्ड में इनको मिला है literature में तो इस question का correct answer होगा साहित्य के kषेत्र में अबदुल रजाक गुर्ना डेविड कार्ड कौन है डेविड कार्ड को economics के field में मिला है अर्थ सास्तर के क्षेतर में नोबल प्राइज 2021 डेविड कार्ड को मिला था तो ये चार एक कुशन में चार चीज़े आपकी क्लियर हो गई आप इनको ध्यान में रखियेगा राजस्तान इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल का आयोजन किस सहर में किया जाएगा किया गया है ये हो चुका है ये अभी हुआ है रिसेंटली मार्च में मार्च 2022 में हुआ है राजस्तान इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल का आयोजन ये जोदपूर में हुआ है 25 से और 30 मार्च को ये जोदपूर में हुआ है इसको कई बार शॉर्ट में रिफ भी बोलते हैं रिफ नेक्स्ट क्यूशन देखते हैं मेवार प्रजामंडल के कब पर्थम अधिवेशन कब हुआ था? मेवार प्रजामंडल इसका पहला अधिवेशन कब हुआ था? देखें मेवार प्रजामंडल का प्रजामंडल से एक क्यूशन आपके जरूर पूचा जाता है इसलिए इनको अच्छे से पढ़िएगा राजस्तान का एक ही करन ये भी इंपोर्टेंट है बाकि आपको यहां सब करवा दिये जाएगा एक जो माइनूर माइक्रो टॉपिक है वो सारे करवाए जाएगे इसका करेक्टा आंसर आएगा नवंबर 1941 नवंबर 1941 में मेवार प्रजामंडल का पहला दिवेशन हुआ था SIPF stands for ये SIPF है ये क्या है ये है State Insurance and Provident Fund देखे आप सोच रहे होंगे कि ये क्यों बनाया है अभी ये जो पेंशन स्कीम की गोशना की है बजट में पेंशन स्कीम जिसको बहुत जोर सोर से अच्छा बताया जा रहा है रोज मुक्यमंत्री जी को गुल धस्ते बेजे जा रहे हैं तो उसी से रिलेटेड है ये डिपार्टमेंट इस्टेट इंस्चोरेंस और प्रोविडेंट फंड डिपार्टमेंट ये पेंशन स्कीम से ही है तो ये क्योशन आपसे पूछा जा सकता है काफी इंपोर्टेंट है ये 22 जनवरी से 28 जनवरी के बीच ओपरेशन सर्दवा किस बल द्वारा चलाया गया है 22 जनवरी से 28 जनवरी के बीच जो ओपरेशन शर्दवा चलाया गया है ये चलाया था BSF ने BSF ने चलाया है पाकिस्तान बॉर्डर में बॉर्डर पे ये राजस्तान में और इस पेसली कहां जैसलमेर में इसको द्यान रखियेगा ओपरेशन सर्दवा BSF ने चलाया है निमले कित्मे से किन पाहडियों पर राजस्तान का पहला रोप वे बनाया गया राजस्तान का पहला रोप वे कहां बनाया गया है किन पाहडियों पर बनाया गया है देखे सबसे पहले तो यह important question है राजस्तान में कितने रोप वे हैं total जब एक question आएगा तो आपके दिमाग में जरूर आएगा कि कितने total है total अभी 4 रोप वे हैं राजस्तान में 4 कहां कहां पे हैं presently 4 है उनमें से एक है जालोर में दूसरा है उदेपूर में तीसरा जो है वो है पुषकर में और चोथा है यह है जयपूर में चोमू जयपूर जो चोमू तैसिल है वहाँ पे है चोमू जयपूर में अब देखे जालोर में जो है वो है सुन्दा माता उदेपूर में है मनशापूरण करणी माता और पुशकर में सावित्री माता और जो ये चौमू में है सामोध आप जानते होंगे कई लोग ये काफी फेमस ट्यूरिस्ट प्लेस भी है सामोध अनुमान जी का मंदिर यहां पे है सो पहला कौन सा है इन में से जो सबसे पहला है वो है सुन्दा पहाड़िया काँ पे आए जालोर में है बीनमाल में है जालोर जिले में जो बीनमाल है वहाँ पे आए ये 2006 में इसको सुरू किया था क्यूशन डाइरेक्ट नहीं तो उससे रिलेटेड भी अगर कोई क्यूशन आएगा तो आप उसको सॉल कर दोगे इस तरीके से यही कोशीस है WHO का हेड़क्वाटर कहां है विश्वे स्वास्ते संगटन WHO का मुख्यालक कहां पे है WHO है इसका जो हेड़क्वाटर है ये स्विट्जर लेंड में जीनेवा में देखे पिछले दो तीन साल से अगर कुछ चर्चा में है तो WHO है सो इसका पूचा जा सकता आपसे क्यूशन और आने वाले टाइम में UN की जितनी भी एजेंसीज हैं उनका क्यूशन हम आपको करवा लेंगे WHO है ये United Nation की एक इकाई है और इसकी इस्तापना कब हुई है WHO की 1948 में 7 अप्रेल 1948 में बुलेट प्रूफ जैकिट बनाने के लिए निमन में से किस पॉलिमर मेट्रिक का उप्योग किया जाता है बुलेट प्रूफ जो जैकिट है उसको बनाने के लिए एक क्रत्रिम रेशा या जो गर्मी परतिरो दियो जिसमें गर्मी नहीं लगती हो गर्मी प्रतिरोधी हो और जो कृतिमिन रहषय से बना होता है वो है यह एक पॉलिमर मेट्रिक केवलर का प्रियोग किया जाता है इसमें यह ध्यान रखना आपको केवलर का यूज लेते हैं बुलेट प्रूप जैकिट बनाने में कौन सी NGO बारत की परियावर्ण ये रिपोर्ट देती है कौन सी NGO है जो बारत की परियावर्ण से रिलेटेड रिपोर्ट देती है ये है डेवलपमेंट अल्टरनेटिवज डेवलपमेंट अल्टरनेटिवज ये NGO है और इसकी स्तापना कब हुई थी 1982 में पारिस्तिती की तंतर में किसे उत्पादक के रूप में जाना जाता है यह कापी important topic है इसको आप अच्छे से करना पारिस्तिती की तंतर है उसमें उत्पादक क्या होता है जो उसके उपर के लेवल के हैं, जो उपर के इस तरवाले जो प्राणी है या जीव हैं, उनको कहना परदान करते हैं ये, और ये ही पारिस्तिति की तंतर में ऐसे कारे करता है, ये दो होते हैं, एक जैविक होता है, एक जैविक होता है, जैसे एजैविक है, अब एजैविक क जैसे सूर्य प्रत्वी के लिए उर्जा का में शोर्ट है, यह जैविक है, जैविक में क्या आते हैं? सुक्सम जी औbas हो गए, पोदय हो गए, जानवर हो गए, इस तरीके से उत्पादक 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 उ गास सी इसका correct answer होगा इस topic को आगे भी अच्छे से cover करवाएंगे और question आएंगे जब आप दीरे-दीरे cover हो जाएगा सारा आप support जरूर करिएगा चैनल को subscribe करके निमल लिकित में से किन लोगों ने home rule movement की स्तापना की इन में से किस ने home rule movement की स्तापना की देखें home rule movement बारत में कब आया है existence में ये अस्तित्वे में आया 1916 से और 1916 से 1918 के बीच में और ये जो आईरलेंड का home rule movement था उससे inspire था उससे प्रेरित था इसकी जो स्तापना की है एनिविसेंट और बाल गंगादर तिलक ये ही इसका correct answer है next देखते हैं next question निमले कित्मे से किस ने 1909 में बारतिय राष्ट्य कॉंग्रेस के लाहोर अधिवेशन की अध्यक्सता की थी देखें लाहोर के दोनों ही अधिवेशन important है 1909 और 1939 जिसकी अध्यक्सता पंडित नेहरू ने की थी जवारलाल नेहरू ने जिसमें पूर्ण स्वराज की मांग उठाई थी वो 1939 का भी लाहोर में हुआ था वो बताईएगा आप कोन सा था 42 वा था या चमालिस वा था कॉंग्रेस का अधिवेशन 1909 में 1909 में जो बारती राष्टे कॉंग्रेस का लाहोर अधिवेशन था उसकी अध्यक्सता की थी पंडित मदन मोहन माल वियन दादा साहिब पाल के अंतराष्टे फिल्म पुरुसकार फिल्म माउचसो पुरुसकार 2022 फिल्म ओफ दे इयर अवोर्ड किस फिल्म को मिला है देखे ये कई कैटेगरी ऐसी है जिनमें आप कन्फ्यूज हो जाते हो इसमें जैसे फिल्म ओफ दे इयर अवोर्ड या फिर सर्वसरेष्ट फिल्म ओफ दे इयर अवोर्ड इस तरीके से कई कैटेगरी ऐ उनमें कन्फ्यूज नहीं होना आपको एकदम क्लियर रहना है प्रेक्टिस करोगे तो हो जाएगा ये इसके और क्यूशन ले आएंगे आगे अभी जो फिल्म ओफ दे इयर अवोर्ड दोजार बाइस दादसाब पाल के पुरुसकार किस पिक्चर को मिला है वो देखते हैं जो फिल्म ओफ दे इयर अवोर्ड मिला है वो मिला है पुस्पा दे राइज को सेरसा को क्या मिला है पिक्चर का नाम है ये picture का नाम है इसके लिए best actress का award मिला है ये कृति सनन को मिला है ये कुछ है आपको ध्यान में रखना है B इसका correct answer है दोसा सहर का नाम किस पहाड़ी के नाम पर पड़ा है ये question पूछे जाते हैं कई बार exam में चर्चा में रहते हैं जो topic वो ही पूछे जाते हैं देखें यहां पर जो ये पहाड़ी है दोसा में इस पर एक निलकंट मादेव का बहुत पहमस मंदेर है इसी पहाड़ी पर और यहां जो लगातार का एक्जामस में question पूछा जाता है लखी मेला लखी फेयर है ये इसी पहाड़ी पर और्गनाईज होता है लखी मेला ये है देवगिरी पाड़िया देवगिरी प्रवत पे निलकंट मादेव का लखी मेला दोसा का नाम इसी पह पढ़ा है डी दै इसका correct answer होगा निम्न में से कौन सा यूग में सही सुमेलित नहीं है question को अच्छे से पढ़ना है कई बार हमारे पास time कम बचता है तो हम question को पूरा नहीं पढ़ते हैं और गलत कर देते हैं देखिए पूरा paper attempt करने के बजाए आप चाए 80% paper ही attempt कीजिए लेकिन जितना attempt करें उसमें आपकी probability सही होने की ज़्यादा होनी चीए बजाए negative करने के या गलत करने के संभाग और associate district है कि संभाग में कौन सा जिला आता है जैपूर division की बात करें जैपूर संभाग की दोसा seeker अलवर ये बात सही है देखे जैपूर संभाग में दोसा seeker अलवर और जैपूर खुद तो जैपूर दोसा seeker अलवर इसके अलावा एक district और आता है वो है जुन-जुन तो ये district 4 तो 5 district जैपूर division में हो गए जोदपूर division में पाली, शिरोई, नागोर एक खुद जोदपूर लेकिन जो नागोर है ये नागोर जोदपूर division में नहीं आता ये अजमेर division में आता है अजमेर संभाग में आता है उदेपूर में राजसमंद, बांशवाडा परतापगड उदेपूर, चित्तोडगड डूंगरपूर ये आते है बरतपूर division में करोली, मादोपूर दोलपूर और इसके अलावा बरतपूर खुद ये आते है तो आप इनका जरूर देखिएगा ये क्यूशन आता है एक्जाम में कई बार पूछ लिया जाता है इसका जो correct answer होगा कि गलत कौन सा है ये है क्योंकि नागोर अजमेर division में आता है अजमेर division में कौन कौन से आते हैं खुद अजमेर बीलवाडा टॉंक और नागोर ये अजमेर division में आते हैं अब मैप अच्छे से जरूर पढ़ लीजिएगा एक्जाम की preparation जो seriously कर रहे हैं मैप के बिना कुछ नहीं होगा आपकी जियोगरोफी मैप से ही clear होगी देखें competitive exam में एक-एक marks की लड़ाय होती है Lord Rippon ने Hunter I.O का गटन किसले किया था Lord Rippon ने Hunter I.O का गटन कब किया था पहले तो हम इस पे चर्चा करते हैं ये 1882 में 1882 में Hunter I.O का लॉड रिपन ने इसका William Hunter की अध्यक्सता में इसका गटन किया था Hunter I.O के अध्यक्स कोन थे William Hunter और इसका काम क्या था इन्होंने कई suggestion दिये थे सुदार education reform के लिए elementary और higher education में प्रारंबिक और उच्च शिक्षा में कई सुदार के लिए इन्होंने सुदाव दिये थे तो इसका correct answer आएगा बारत में शिक्षा सुदार के लिए Hunter I.O के लॉड रिपन ने अपोइंट किया था 1857 के विपलव के समय राजपूताना residency में agent to governor general AGG agent to governor general कौन था राजपूताना residency में की बात हो रही है तो राजपूताना residency में जो agent to governor general थे वो थे Patrick Lawrence Patrick Lawrence AGG थे Next question की बात करते हैं राज्य मेलायों के अद्यक्ष पद पर कौन आसीन नहीं रहा इन में से कौन राजस्तान में मेलायों का chairman नहीं रही है मेलायों के अद्यक्ष नहीं रही है इन में से कौन देखे कांता कतूरिया रही है लाड कुमारी जैन रही है गिरिजा व्यास नहीं रही है तारा बंडारी रही है तो गिरिजा व्यास राज्तान राज्य महिला आयोग के अद्यक्ष नहीं रही है क्यूशन है अभी प्रजेंट में प्रजेंट में जो राज्तान विमेन कमिशन है ये इसकी अद्यक्ष कौन है रेहाना रियाज रेहाना रियाज अभी प्रजेंट में राजस्तान में महिलायोग के अध्यक्स है किस राजा का उलेक सिलालेकों में पिया दसी या देवनम्प्रिये के रूप में किया गया है किया गया है देखे जो भी असोकन इन्सक्रिप्षन है जो असोक ने बनवाए है अभी लेक उनमें असोक के नाम की जगे उनकी अफ़ाद्यों का प्रियोक किया गया है जैसे देवनम्प्रिये यह दिखने में सुंदर हो इसका correct answer आएगा C. असोक अपने चैनल सब्सक्राइब कर लिया होगा जो भी आपकी suggestions है comment section में जरूर discuss करें कोई भी query हो आपकी exam से related आप जरूर पूछ सकते हैं All the very best Good luck, thank you very much